राजस्थान में इस साल होने जा रहे विधानसभा चुनाव को लेकर दिल्ली में कांग्रेस नेतृत्व ने गुरुवार को बैठक बुलाई थी। इस बैठक में पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, के सी वेणुगोपाल, राहुल गांधी के अलावा Sachin Pilot भी मौजूद रहे। सूत्रों के मुताबिक Sachin Pilot ने भरी बैठक में कहा कि हम सब एक हैं, हम सबका एक ही गुट है और वह राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे हैं। इस बैठक को लेकर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी ट्वीट किया था कि हम सबकी आकांक्षाओं का ख्याल रखेंगे। पार्टी एकजुट होकर आगामी चुनाव में जनता के बीच जाएगी। राजस्थान का हर वर्ग, किसान, खेत मजदूर, युवा, महिला, समाज का एक एक वर्ग कांग्रेस पार्टी में अपनी आस्था व्यक्त कर रहा है। लेकिन इस बैठक में अब चर्चा Sachin Pilot के बयानों की हो रही है। Sachin Pilot ने भरी बैठक में राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे के सामने इस बात को स्वीकारा कि हम सब एक ही गुट के हैं, ना तो गहलोत गुट एक्टिव है, ना ही Sachin Pilot गुट एक्टिव है। Sachin Pilot ने बैठक में साफ कहा कि मैं अपनी कुछ मांगों को लेकर ही सरकार से बातचीत कर रहा था, मेरी व्यक्तिगत किसी से कोई लड़ाई नहीं है। हम सब चुनावी मैदान में एक मंच पर दिखाई देंगे, एक साथ एक माइक पर भाषण देते भी दिखाई देंगे। अब Sachin Pilot ने Ashok Gehlot से अपने विवादों का पटाक्षेप कर दिया है। Sachin Pilot की ओर से Ashok Gehlot के साथ अब उनका कोई विवाद नहीं है। Sachin Pilot ने बैठक में हाईकमान के सामने इस बात को स्वीकार कर लिया है कि वह अब Ashok Gehlot के साथ काम करेंगे। बैठक के बाद केसी वेणुगोपाल ने भी प्रेस वार्ता में इस बात का जिक्र किया कि Sachin Pilot और Ashok Gehlot के बीच अब कोई विवाद नहीं है, दोनों नेता एक साथ चुनावी मैदान में दिखाई देंगे। वहीं टिकट बांटने के फॉर्मूले पर भी Sachin Pilot ने अपनी सहमति जताई है। Sachin Pilot ने भी कहा कि टिकट का जो फॉर्मूला मैं सोच रहा था वही कांग्रेस हाईकमान ने भी तय किया है। मैंने पहले भी कई बार कांग्रेस हाईकमान से इस बारे में चर्चा की थी। अब Sachin Pilot का फॉर्मूला भी लगभग टिकट बंटवारे में लिया जा रहा है। टिकट बंटवारे में अंडर 50 का फॉर्मूला अपनाया जाएगा। उदयपुर चिंतन शिविर में जो बातें सामने आई थी उनको लागू करने का समय अब राजस्थान में आ गया है। कर्नाटक में इसी मॉडल पर काम हुआ, अब राजस्थान में भी इस मॉडल पर काम होने वाला है। रही बात Sachin Pilot को टिकटों में कितनी भागीदारी दी जाएगी, इसका फॉर्मूला तो हाईकमान ने तय कर लिया है। बताया जा रहा है कि राहुल गांधी कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले एआईसीसी की तरफ से रिलीज जारी की जाएगी, जिसमें Sachin Pilot को पार्टी में क्या पद दिया जा रहा है और राजस्थान कांग्रेस के संगठन में क्या-क्या बदलाव किए जा रहे हैं, इसकी घोषणा कल कर दी जाएगी। Sachin Pilot भी इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि आखिरकार उनको क्या पद दिया जाता है, लेकिन सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार कांग्रेस हाईकमान ने Sachin Pilot को पहले ही बता दिया है कि उनको कौन सा पद दिया जाएगा और उनकी सहमति के बाद ही एआईसीसी की रिलीज जारी होगी। कांग्रेस हाईकमान ने पहले ही पुख्ता कर लिया है कि Sachin Pilot रिलीज जारी होने के बाद किसी भी प्रकार से कोई नाराजगी न दिखाएं, इसलिए उनको और उनके लोगों को कितने और कहां-कहां पद दिए जा रहे हैं, इस बात की सारी जानकारी Sachin Pilot और उनके कैंप के नेताओं को दे दी गई है। एआईसीसी की रिलीज जारी होने के बाद किसी भी प्रकार का कोई भी बात सामने न आए, कांग्रेस हाईकमान ने इसीलिए यह बैठक की थी। अब Sachin Pilot और Ashok Gehlot के बीच चल रहे विवाद का पटाक्षेप होता दिख रहा है। कांग्रेस हाईकमान भी इसी प्रयास में लगा हुआ था कि विधानसभा चुनावों से पहले Sachin Pilot और Ashok Gehlot के विवाद को समाप्त कर दिया जाए। अब इसकी एक ये आखिरी कोशिश भी हाईकमान की तरफ से कर ली गई है।
कल अब राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात का खुलासा भी कर देंगे कि आखिरकार Sachin Pilot और Ashok Gehlot के बीच में किन मुद्दों को लेकर सहमति बनी और किन वजहों से Ashok Gehlot और Sachin Pilot के बीच में जो विवाद चल रहे थे उनको समाप्त कर दिया गया। Ashok Gehlot की किन बातों को माना गया, Sachin Pilot के किन मुद्दों पर Ashok Gehlot सहमत हुए और विधानसभा में कानून लाने की तैयारी भी कर रहे हैं। इसी सत्र में Sachin Pilot की मांगों पर कानून बनने वाला है। राजस्थान में कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए पेपर लीक जैसे मुद्दों पर कार्रवाइयां भी की जाएंगी। Ashok Gehlot ने इस बैठक के पहले ही अपनी सहमति जता दी थी। अब Sachin Pilot भी इस बैठक के बाद खुश नजर आ रहे हैं। अब बहुत जल्द उनको संगठन में भी पद दे दिया जाएगा, जिसकी घोषणा कल राहुल गांधी कर देंगे।